आज है राधा अष्टमी, मुझे भी कल ही पता चला तो मैंने भी सोचा मैं भी फास्ट रखती हूँ और मैंने सुबह सुबह उठ के और पूजा अच्छे से कर लिया, मंदिर साफ़ करके, और फिर से पूरा दिन ऐसा ही बोरिंग सजा रहा था। तभी मेरे एक भाई ने कॉल किया श्वेता को और उसने बोला वो इस्कॉन जा रहा है। उसने बोला तुम लोग को भी चलना है तो तुम लोग भी चलो। तो हमने बोला तू जा, हम लोग आते हैं। तो मैं और श्वेता साथ में निकल पड़े इस्कॉन के लिए और छोटे भाई बहन भी बहुत ज़्यादा रो रहे थे जाने के लिए, पर बारिश भी था इसलिए अकेले पेरेंट्स ने भेजा नहीं। तो हम यहाँ फाइनली अंधेरी अब पहुँच चुके हैं। श्वेता आगे आगे जा रही है और मैं उसको फॉलो किए जा रही हूँ। वो काफ़ी टाइम इस्कॉन जाके आ चुकी है, उसीलिए उसे अच्छे से रास्ता पता है। तो यहाँ हम आ चुके हैं वेस्ट साइड और यहाँ भी हल्की हल्की सी बरसात आ रही है, तो हम छतरी में ही जा रहे हैं। और यहाँ पहले हम ऑटो ढूंढे तो ऑटो काफ़ी टाइम के बाद हमें मिला। तो फाइनली अभी हम ऑटो में बैठ चुके हैं और इस्कॉन के लिए निकल चुके हैं। आज इस्कॉन जाने के टाइम पे ज़्यादा ही एक्साइटमेंट था क्योंकि आज बोट फेस्टिवल हम फर्स्ट टाइम देखने वाले थे, तो इसलिए ज़्यादा ही जिज्ञासा बढ़ गई थी। तो यहाँ हम बस इस्कॉन पहुँच चुके हैं, ऑटो वाले भैया को पैसा दिया और बस हम एंट्री करने के लिए रास्ता क्रॉस करने लगे। गेट से हमने चेक इन किया और उसके बाद से फिर हम अपने शूज़ रखने के लिए लॉकर ढूंढने लगे, पर भीड़ काफ़ी ज़्यादा थी इसलिए हमें लॉकर मिला नहीं, तो हमने ऐसे ही साइड में अपने शूज़ को रख दिया। शूज़ को रखने के बाद से हम चल पड़े हमारा हाथ पैर अच्छे से धोने के लिए, तो हमने हाथ पैर अच्छे से धो लिया। मंदिर के गेट के बाहर काफ़ी भीड़ थी, तो इसलिए जब तक हमने वहाँ का प्रसाद लिया और हमने खाया, काफ़ी अच्छा लगा वहाँ का प्रसाद। वहाँ के प्रसाद में हमें खिचड़ी मिला था और मेरा सुबह से फास्ट था तो मैंने साढ़े पाँच छः बजे के करीब छोड़ दिया और मैंने खाया, मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। और इसके बाद से हमने यहाँ हाथ धोया और फिर से हमने पानी पिया और यहाँ हमें दो लड़कियाँ मिल गई थी जो रील बनवाने के चक्कर में हमारा काफ़ी टाइम वेस्ट कर दी और इसलिए हमने फिर उन्हें फ़ोन थमाया और आगे बढ़ गए। और ये मेरी स्कूल की फ्रेंड है जो हमें बीच में मिल गई थी, ये घर पे जा रही थी, तो इसे टाटा बाय बाय बोलने के बाद हम आगे चले गए और यहाँ हम देखने लगे क्या क्या चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी। तो यहाँ काफ़ी अच्छे अच्छे ना ये मूर्तियाँ थी जो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव और बहुत ही बढ़िया लग रही थी। देखते ही देखते काफ़ी शाम हो गया, इसलिए हमने सोचा जाके एक बार हम देखते हैं बोट फेस्टिवल की तैयारी कैसे चल रही है। तो एक्चुअली यहाँ का टाइमिंग जो था साढ़े सात बजे से बोट फेस्टिवल होने वाला था। तो ये है मेरा भाई नितेश और श्वेता जो दोनों जा रहे हैं यहाँ स्पेस ढूंढने के लिए कि कहाँ से वो खड़े होके देख पाए। तो ये जो है बोट फेस्टिवल के लिए पूरा अच्छे से सजाया हुआ है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। तो ये सब देखने के बाद से वो दोनों वहीं खड़े थे। मैंने बोला मैं अंदर जाके पूजा करके आती हूँ। तो यहाँ हरे कृष्णा के धुन पे सभी लोग ऐसे नृत्य कर रहे थे, नाच रहे थे, काफ़ी अच्छा लगा देख के। ये सब देखने के बाद मैं आगे बढ़ गई राधा रानी और कृष्ण जी के दर्शन करने के लिए। काफ़ी भीड़ थी और काफ़ी मशक्क़त के बाद मुझे दर्शन करने को मिल गया। और ये सारे जो मूर्तियाँ ना काफ़ी अच्छे से बने हुए थे, काफ़ी अच्छा लगा। ये दोनों भी खड़े हुए हुए थक गए तो आके फाइनली ये लोग भी बाहर बैठ गए। अब हमने सोचा कि साढ़े सात बजेगा, उससे कुछ टाइम पहले जाके हम खड़े हो जाएंगे और फिर हम देखेंगे बोट फेस्टिवल। साढ़े सात बजने में दस मिनट कम था, तभी हम जल्दी जल्दी से जाके और स्पेस ढूंढ लिए और खड़े हो गए बोट फेस्टिवल देखने के लिए। यहाँ राधा रानी को बोट में रख दिया गया है और ये जो है ये है हमारी राधा रानी बोट पे सैर कर रही हैं और ये जो है ये हमारा बोट फेस्टिवल है। तो ये देखने के बाद काफ़ी टाइम हो गया था, घर से भी कॉल आने लगा था। तो इसके बाद से हम सोचे अब हम निकलते हैं। तो प्रसाद लिया हमने और अब हम बस एग्ज़िट कर दिए। एग्ज़िट करने के बाद बाहर आए तो काफ़ी बारिश थी और ऑटो भी नहीं मिल रही थी। तो काफ़ी टाइम तक चलने के बाद हमें फाइनली एक ऑटो वाले भैया मिले और हम बस अंधेरी के लिए निकल पड़े। ऑटो में थे तभी मेरी बहन ने बोला कि अंधेरी स्टेशन के पास एक बहुत ही अच्छा सा फ्रैंकी का शॉप है, काफ़ी टेस्टी लगता है, तो वहाँ एक बार हम ट्राई करते हैं। हम सीधे फिर वहीं चले गए और वहाँ हमने ट्राई किया। अच्छा था फ्रैंकी, पर मुझे काफ़ी तीखा लगा और खाने के बाद सीधे हम घर के लिए निकल गए।